Very good evening, आपका स्वागत है वीके यादव मैथ्स, है ना। तो जैसा कि वीडियो का सीरीज लगातार चल रहा है bihar si mains के लिए, और मैं ये नहीं चाह रहा हूँ कि आपको पूरा पढ़ाकर पंडित बना दूँ, है ना। उन क्वेश्चनों को फोकस किया जाए या उन क्वेश्चनों से रिलेटेड, है ना, जो आपके दिमाग में आए कि ये टॉपिक हमको पढ़ना है ना, क्योंकि पूरा मैथ तो आप बीस दिन में पढ़ नहीं सकते। हाँ, तो आपको क्वेश्चन दिख रहा होगा ए के किस मान के लिए चार अंकों की संख्या, चार अंकों की संख्या कौन सा है, सिक्स एट टू फाइव ग्यारह से विभाज्य होगी। तो जैसे ही विभाज्य होगी बात, मतलब विभाज्यता का नियम के अकॉर्डिंग ये क्वेश्चन होगा और इस टॉपिक से कहीं से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो सबसे पहले मैं पाँच मिनट के अंदर सभी विभाज्यता के नियम को याद करवाता हूँ, पढ़ाता नहीं हूँ, याद करवाता हूँ। आप बोले कैसे सर? हम बोलेंगे देखिए आइए, उसके बाद क्वेश्चन करेंगे, है ना। हाँ, तो क्वेश्चन करेंगे बालक, ठीक है। तो सबसे पहला जो हम सीरीज लेते हैं, है ना, वो लेते हैं तीन और नौ, दोनों सिमिलर नंबर है, है ना, क्योंकि आप पहाड़ा में पढ़ते हैं तीन तिया नौ। तो सबसे पहले हम याद करते हैं तीन और नौ के विभाज्यता का नियम। तो देखिए अगर कोई भी नंबर, नंबर कितना भी बड़ा हो, है ना, मान लीजिए जैसे लिखे देख दिया जाए ए बी सी डी, है ना, पांच डिजिट का नंबर, ये सभी अंकों का योग, सभी के अंकों का योग अगर तीन से विभाजित होगा, तीन से विभाजित होगा तो पूरी संख्या तीन से विभाजित होगी। ये पूरी संख्या किससे विभाजित होगी? तीन से विभाजित होगी। सेम सिचुएशन, अगर वही number A B C D है और नौ से विभाज्य है कि नहीं चेक करना है, तो अंकों का योग A B C D E, इसका जो योगफल है, अंकों का जो योगफल है, डिजिट का सम है, नौ से अगर कट जाएगा तो पूरी संख्या नौ से विभाज्य होगी। तो तीन और नौ का तो कोई लफड़ा ही नहीं है ना, कि अगर अंक, अंक, अंकों का योग तीन से अगर कट जाए तो पूरी संख्या तीन से विभाजित हो जाएगी, अंकों का योग नौ से विभाजित हो जाए तो संख्या नौ से विभाजित होगी। अब बोलेंगे सर इन दोनों में अंतर क्या है? तो कंफर्म अंतर है बाबू, है ना। जो संख्या नौ से विभाजित होगी, जो संख्या नौ से विभाजित होगी वो कंफर्म इसको तीन भी विभाजित करेगा, कंफर्म उसको तीन भी विभाजित करेगा। लेकिन जो संख्या को जो संख्या तीन से विभाजित होगी पहले, वो कोई जरूरी नहीं है कि नौ से विभाजित हो ही जाए, कोई जरूरी नहीं है कि वो नौ से विभाजित हो ही जाए। एग्जाम्पल के तौर पे आपको समझाता हूं। जैसे मान लेते हैं, है ना, अब पंद्रह एक संख्या है, पंद्रह को अगर आप देखें तो पंद्रह तीन से कटता है, लेकिन क्या ये नौ से कटता है? नहीं कटता है, नौ से नहीं कटता, तीन से कटता है लेकिन नौ से नहीं कटता है।
तो अगर बात करें नौ से कटने वाली अगर कोई संख्या हम ले लें, जैसे नौ से कटने वाला संख्या अगर हम सत्ताईस ले लें, क्या ले लें सत्ताईस, सत्ताईस अगर देखा जाए तो ये नौ से भी कट रहा है लेकिन तीन से भी कट रहा है। मतलब इसका मतलब ये हुआ कि जो संख्या नौ से कटेगी, स्टेटमेंट में भी पूछ सकता है ये सब बातें, है ना, और ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है कि जो संख्या नौ से कटेगी वो तीन से पक्का कटेगी। क्यों कटेगी? क्योंकि नौ तीन के पहाड़ा में तो नौ आ ही जाता है ना, नौ के अंदर तीन छुपा हुआ है, है ना। अब आगे चलते हैं बालक, है ना, इससे रिलेटेड भी क्वेश्चन मैं करवाऊंगा। अगर बात किया जाए कि आप देखते होंगे दो का विभाज्यता का नियम बचपन में पढ़ा, चार आठ सोलह बत्तीस, तो इसको सबको एक कैटेगरी में रखना है ना। और दो को अगर हम लोग थोड़ा देर के लिए अज्यूम कर लें कि गुरुजी ये दो के पावर वन लिख सकते हैं, दो के पावर क्या लिख सकते हैं वन, चार को लिख सकते हैं दो के पावर दो, आठ को लिख सकते हैं क्या दो के पावर तीन, और सोलह को लिख सकते हैं दो के पावर चार, और बत्तीस को लिख सकते हैं दो के पावर पांच। तो देखिए यहीं से आपको हिंट मिल रहा है। अगर संख्या कितनी भी बड़ी हो, संख्या कितनी भी बड़ी हो, और ये जो पावर ये डिनोट कर रहा है कि जो आखिरी अंक है, आखिरी अंक अगर दो से कटेगा, आखिरी अंक दो से कटेगा तो पूरी संख्या कितना भी बड़ा संख्या हो पूरी संख्या दो से कटेगी। अगर पावर दो है मतलब चार से विभाज्यता का नियम अगर हम देखें तो अगर कितना भी बड़ा संख्या लिखा हुआ है, अंतिम दो अंक, अंतिम दो अंक क्यों ले रहे हैं क्योंकि पावर क्या है दो। अगर ये दो अंतिम दो अंक अगर चार से विभाज्य होगी, कितना से विभाज्य होगी चार से, तो ये पूरा जो बड़ा नंबर जितना भी दस डिजिट बीस डिजिट का नंबर रहेगा पूरा संख्या चार से कटेगा, चेक करने की जरूरत नहीं। अगर आठ का विभाज्यता का नियम आपको जानना है तो बहुत बड़ा संख्या लिखा हुआ है, लेकिन अंतिम तीन अंक को कंसीडर करना है क्योंकि पावर कितना है तीन, पावर कितना है तीन। अगर ये तीन अंक, अगर ये तीन अंक आठ से विभाजित है, क्या है आठ से विभाजित है, तो पूरी संख्या आठ से विभाजित होगी। अब बोलेंगे सर हम मैटर समझ चुके हैं, अब ज्यादा टेंशन मत दीजिए, है ना। अगर दो के पावर चार सोलह, ये चार क्या डिनोट कर रहा है कि नंबर बहुत बड़ा है, लेकिन आखिरी में चार अंक, आखिरी में चार अंक अगर आपका सोलह से विभाजित है तो पूरा बड़ा संख्या होगा जो सोलह से विभाजित होगा। चलिए अब आगे चलते हैं बालक। अब देखिए इंपॉर्टेंट आपके लिए पांच पच्चीस एक सौ पच्चीस, हाल के एग्जाम में आई बी में ऐसा क्वेश्चन पूछा गया स्टेटमेंट देकर, है ना, कि पांच से कटेगा जो, पच्चीस से कटेगा जो, इस तरीके से बात तो हम लोग याद कर लेते हैं। उसी फॉर्मेट में इसको भी हम लोग देखेंगे। पांच को क्या पांच के पावर एक लिखा जा सकता है? बोलेंगे यस। क्या पच्चीस को पांच के पावर दो लिखा जा सकता है? यस। क्या एक सौ पच्चीस को पांच के पावर तीन लिखा जा सकता है क्या? आप बोलेंगे यस। अगर संख्या बहुत बड़ा लिखा हुआ है, बहुत बड़ा संख्या लिखा हुआ है, लेकिन उसके आखिरी अंक को देखेंगे, आखिरी अंक अगर पांच से विभाजित होगा, क्या होगा पांच से विभाजित होगा, तो पूरी संख्या पांच से कटेगी, एकदम गारंटी है।
अगर बाबू बहुत बड़ा नंबर लिखा हुआ, आखिरी दो अंक अगर, क्योंकि पावर कितना है दो, तो पावर दो है तो आखिरी दो अंक अगर पच्चीस से कटेगी तो ये पूरा बड़ी संख्या जो है पच्चीस से कट जाएगी। इसी तरीके से एक सौ पच्चीस में आखिरी तीन अंक को कंसिडर करेंगे, आखिरी तीन अंक अगर एक सौ पच्चीस से कटेगा तो पूरी संख्या तीन से सॉरी पूरी संख्या एक सौ पच्चीस से कट जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि ये बातों को आप समझ चुके हैं, जीवन में कभी भी विभाज्यता का नियम नहीं पढ़े होंगे, वो इस तरीके से खटाक से को याद कर सकते हैं बालक, है ना। चलिए तो तीन नौ हो गया, ये हो गया, हमें नहीं लगता इस इससे ज्यादा आएगा आपसे, है ना। देखिए और भी आपसे पूछा जा सकता है, जैसे अगर आपसे पूछा जाए कुछ भी नंबर तो उसके पहले ग्यारह जानना जरूरी है। देखिए ग्यारह का विभाज्यता का नियम से क्वेश्चन आपके मेंस में आया है, वो क्वेश्चन मैं दिखा चुका हूं आपको, है ना, उसको बनाने वाला हूं। उसके पहले मैं ये थ्योरी बताना चाहूंगा। अगर लिखा हुआ number A B C D E F, तो A B C D F इसको हम लोग इस तरीके से पेयर बनाएंगे बाबू, है ना, ग्रीन कलर से दिखना चाहिए, है ना, कि अल्टरनेट में जो नंबर लिखा हुआ है ए सी ई और अल्टरनेट में नंबर क्या है B D F, B D F, है ना। अल्टरनेट में जो नंबर का सम है, अल्टरनेट में नंबर का सम क्या हो जाएगा, A plus C plus E minus B plus D plus F. इसका जो डिफरेंस है बाबू, है ना, नंबर और भी बड़ा हो सकता है, आपको पेयर बनाना है, इसका जो डिफरेंस है है ना, वो या तो जीरो होना चाहिए या ग्यारह का मल्टीपल होना चाहिए। देखिए इस बात में और भी कंफ्यूजन हो सकता है कि सर आपने तो छह अंक ले लिया है ना, अगर सात अंक हो तो क्या हो जाए। मतलब ऐसे अगर मान लो कोई भी रैंडमली नंबर अगर आपको चेक करने के लिए है ना, दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, आप पूछेंगे कि सर जी ये ग्यारह से विभाजित है कि नहीं, इसको चेक करना। हम बोलेंगे ऐसा है कि लास्ट से आप काउंट करें, थ्योरी तो मैंने बता दिया अल्टरनेट वाला ना, लेकिन लास्ट से ऐसे करें नौ सात सोलह, सोलह पाँच इक्कीस, इक्कीस तीन चौबीस माइनस, अब देखिए बचा है आठ छः चौदह, चौदह चार अठारह, अठारह दो बीस, तो इसका डिफरेंस ना तो जीरो आ रहा है और ना तो ग्यारह के मल्टीपल में आ रहा है, तो ये संख्या ग्यारह से नहीं कटेगा, ग्यारह से नहीं कटेगा। उम्मीद करते हैं ये बात आपको समझ में आ रहा होगा, है ना। अब क्वेश्चन पे आ जाते हैं बाबू। क्वेश्चन हमारा ये है, है ना, हाँ सॉरी, है ना, क्वेश्चन हम आ जाते हैं, वेयर is our question. हाँ चलिए, ये क्वेश्चन था हमारा, है ना, माफी चाहते हैं दस बीस सेकंड आपका खाने के लिए, है ना। ए के किस मान के लिए चार अंकों की संख्या सिक्स एट टू फाइव, ये चार अंकों की संख्या ग्यारह से विभाज्य होगी। मैंने आपको पाँच छः सात आठ नौ डी सबका करवा दिया है ना। आपको करना क्या है, तो आपको इस तरीके से करना है बाबू, है ना, ध्यान से समझिएगा, है ना। Green colour I think visible होना चाहिए, है ना, या हम ब्लैक ही ले लेते हैं, ग्रीन के चक्कर में नहीं पड़ते, नहीं दिखेगा तो। पांच प्लस ए, पांच प्लस क्या ए, पांच प्लस क्या है ए, और सिक्स प्लस यही तो अल्टरनेट में है, इसके बाद तो कोई है ही नहीं, तो हम क्या बोलेंगे पांच प्लस ए और सिक्स प्लस टू, छः दो आठ होता है कि नहीं, छः दो कितना आठ, इसमें से भी घटा सकते हैं उसमें से भी घटा सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन जनरली हम आगे बड़ा को ही रखते हैं। छः दो आठ माइनस पांच प्लस क्या ए, ये तो देखिए जीरो का होने का चांस, जीरो का होने का ही चांस है क्योंकि आठ आगे बड़ा ले लिए है, तो ग्यारह आने की संभावना नहीं है। तो हम ए की क्या वैल्यू रखें, ए की क्या वैल्यू रखें कि जीरो हो जाए, तो हम बोलेंगे सर आठ में से आठ ही घटाएंगे तभी जीरो जीरो होगा, तो ए बराबर कितना तीन, तो तीन आपका क्या हो गया आंसर, तीन आपका क्या हो गया आंसर। उम्मीद करते हैं कि विभाज्यता का नियम ये पांच मिनट में आपको याद हो गया होगा। और भी मैं छोटा छोटा वीडियो बनाकर आपको है ना इस तरीके से हेल्प करने की कोशिश करूंगा। अगर और भी लंबा लेक्चर चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं, है ना। जय हिंद, जय भारत।